दोस्तों, आप सभी का onlytopstudy चैनल पर स्वागत है। आज की Test Your Knowledge की वीडियो में हम देखने वाले हैं टॉप 39 GK के ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में बहुत बार पूछे जाते हैं। तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और इन 39 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, नाटो की स्थापना किस वर्ष हुई थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ट्राई करके देखिए। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 1949 में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 1 का। क्वेश्चन नंबर 2 आता है, आवर्त सारणी का पहला तत्व कौन सा है? जल्दी से बताइए दोस्तों, आवर्त सारणी का पहला तत्व कौन सा है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हाइड्रोजन, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 2 का। ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 3 है, मसालों का बगीचा किसे कहा जाता है, यानी कि किस राज्य को कहा जाता है? तो तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों? मसालों का बगीचा ये कहा जाता है केरल को, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4 आता है, प्रोटीन किससे मिलकर बना होता है? क्वेश्चन नंबर 4 दोस्तों, प्रोटीन किससे मिलकर बना होता है? तो क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है आपका? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अमीनो अम्ल, यानी कि अमीनो एसिड से मिलकर बना होता है। तो क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है पांचवा, कि निम्नलिखित में से सबसे बड़ा फाइलम यानी कि संघ कौन सा है? तो पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल संघ अर्थ, अ, अर्थोपोडा, यानी कि राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 का ये आपको याद रखना है। दोस्तों 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो PDF है हमारी वो 175 से घट करके अब 150 रुपीज़ में आपको मिल जाएगी। और इस PDF का जो ये प्राइस रहेगा 150 रुपीज़, ये दोस्तों मात्र नेक्स्ट 4 डेज के लिए रहेगा। और ये उन सभी स्टूडेंट के लिए है जो भी, अ, अभी एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं या सीजीएल की कर रहे हैं या फिर किसी भी टीचिंग एग्जाम की कर रहे हैं, जो लगातार मैसेज कर रहे थे कि सर थोड़ा सा प्राइस कम कर दीजिए, प्राइस जिनको ज़्यादा लग रहा था, वैसे तो ज़्यादा नहीं था 175 रुपीज़, बट फिर भी मैंने 150 कर दिया दोस्तों। अब इसको नेक्स्ट 4 डेज तक आपको 150 दिखेगा और आप फटाफट डाउनलोड कर सकते हैं। अ, इसमें कंप्लीट GK है, Science है, Current Affairs और Computer है। आप हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रख लेना ताकि आगे आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अगला क्वेश्चन आता है, एथाइल अल्कोहल यानी कि एथेनॉल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, आ, एक सेकंड, ये वाला गलत हो गया, सी टू एच फाइव, ठीक है, ओ एच, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा C two H five O H, यानी कि छठे क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा दैट इज ऑप्शन बी, यह आपको याद रखना है। सातवां क्वेश्चन है, विटामिन ए का सबसे अच्छा स्रोत क्या है?
तो ऐसे क्वेश्चंस आपसे अलग-अलग तरीके से पूछे जा सकते हैं। तो विटामिन ए की बात की गई तो गाजर हो जाएगा, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर सेवन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है कि बेकिंग सोडा यानी कि खाने वाला जो सोडा होता है उसका रासायनिक सूत्र क्या है। तो केमिकल फॉर्मूला बताना है दोस्तों खाने के सोडे का। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा N A H C O three, ठीक है, N A H C O three. ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है, इसको भी करेक्ट कर लेना। आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा N A C H O three. नौवां क्वेश्चन है ब्लैक पगोडा के नाम से कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कर लेना। डेली मैं आपको एक दो मंदिर जरूर कवर करा देता हूँ जो इंपॉर्टेंट होता है ना। और ये टेस्ट your, Your Knowledge वाली जो प्लेलिस्ट है दोस्तों, मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, इसकी सारी वीडियोस देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। कोणार्क का सूर्य मंदिर को दोस्तों ब्लैक पगोडा के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइन का, ये आपका याद रखना है। दसवां क्वेश्चन है आलू किस कुल का पौधा है। तो आलू जो है दोस्तों ये किस कुल का पौधा है? सोलेनेंसी, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का, ये आपको याद रखना है। ग्यारहवां क्वेश्चन है मानव शरीर में वसा जमा होती है या होता है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएगा। बिल्कुल दोस्तों ये होता है वसा उत्तक में। आ, वसा होगा यार, ये कैसे मिसप्रिंट हो रहा है आज, वसा उत्तक में दोस्तों, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा ग्यारहवें क्वेश्चन का। बारहवां क्वेश्चन है तांबा यानी कि कॉपर का परमाणु क्रमांक कितना होता है। <coughs> सॉरी, तो बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा, तांबा यानी कि कॉपर का जो परमाणु संख्या है दोस्तों, ये काफी रेलवे में क्वेश्चन पूछा जाता है। 29 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि D is the right answer. Question number thirteen है धातु के ऑक्साइड प्राय होते हैं, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा, क्षारीय होते हैं, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ स्थित है। विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ स्थित है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कोलकाता, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है अनुवांशिकता का जनक यानी कि फादर ऑफ जेनेटिक्स किसे कहा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अनुवांशिकता का जनक दोस्तों कहा जाता है ग्रेगर जॉन मेंडल को, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी रहेगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है डायोप्टर, डायोप्टर किसकी इकाई है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमारे दोस्तों डायोप्टर किसकी इकाई है, तो राइट आंसर हो जाएगा लेंस की क्षमता की, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा सिक्सटीन का। सेवनटीन है विटामिन ए हमारे शरीर के किस भाग में संचित रहता है, तो ये रहता है दोस्तों लीवर में, यानी कि यकृत। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D is the right answer. अगला क्वेश्चन है आधुनिक आवर्त सारणी किस पर आधारित है। दोस्तों आधुनिक आवर्त सारणी ये परमाणु क्रमांक पर आधारित है, यानी कि अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा भाई।
उन्नीसवां क्वेश्चन है, जिंक के बाहरी कक्ष यानी कि आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? <coughs> सॉरी, उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन हो जाएगा ए, यानी कि two is the right answer. Question number twenty है, चाकू से काटी जा सकने वाली धातु है। चाकू से काटी जा सकने वाली धातु है सोडियम, यानी कि डी हो जाएगा राइट आंसर ट्वेंटी का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, मिथाइल एल्कोहल मिथेनॉल का रासायनिक सूत्र क्या है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा C H three O H, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन का। अगला क्वेश्चन आता है, अधातु के ऑक्साइड प्राय होते हैं, जल्दी बताइए। अधातु के ऑक्साइड प्राय होते हैं दोस्तों अम्लीय, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए। तेईसवां क्वेश्चन है, मुंह के पीएच का मान कितना से कम होने पर दांतों का क्षय प्रारंभ हो जाता है? तो मुंह के पीएच मान जो अगर कम हो जाएंगे दोस्तों तो दांते दांत गिरने स्टार्ट हो जाते हैं, तो ये 5.5 से नीचे जाने पर, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 23 का। क्वेश्चन नंबर 24 आता है, सोडियम के टुकड़े को यदि पानी में डाला जाए तो वह क्या होगा? बिल्कुल सही दोस्तों, तैरता हुआ जलने लगेगा, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 24 का। क्वेश्चन नंबर 25 है, गुप्त वंश ने लगभग कितने सालों तक शासन किया था? दोस्तों गुप्त वंश की अगर मैं बात करूं तो गुप्त वंश ने लगभग 300 वर्षों तक दोस्तों शासन किया था, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 25 का। क्वेश्चन नंबर 26 है, इनमें से कौन से गुप्त शासक लिच्छवी वंश की राजकुमारी से विवाह कर लिया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चंद्रगुप्त प्रथम, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 26 का, यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 27 है, कितने सालों के बाद राष्ट्रीय जनगणना की जाती है? तो कितने सालों के बाद दोस्तों राष्ट्रीय जनगणना की जाती है? तो ये तो सभी को पता होना चाहिए, 10 सालों के बाद, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा 27 का। 28 आता है, इनमें से धान की खेती के लिए सबसे अच्छी मिट्टी कौन सी होती है? दोस्तों धान की खेती के लिए सबसे अच्छी मिट्टी होती है दोमट मिट्टी, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा 28 का, ये आपको याद रखना है। दोस्तों मेहरौली दिल्ली के लौह स्तंभ में कौन से शासक के विषय में जानकारी प्राप्त होती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल विक्रमादित्य के बारे में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 29 का, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 30 है, जनपद की जानकारी मिलती है। जनपद की जानकारी दोस्तों मिलती है, बिल्कुल सही है, बौद्ध साहित्य से, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 30 का, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 31 है, विश्व का सर्वोच्च पर्वत शिखर एवरेस्ट नेपाल में कौन आ, कौन से नाम से प्रसिद्ध है?
तो विश्व का सर्वोच्च पर्वत शिखर एवरेस्ट नेपाल में दोस्तों जाना जाता है किस नाम से? बिल्कुल त्रिकुट के नाम से, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, भारत के अंदर प्रथम स्थापित परमाणु संयंत्र एटॉमिक प्लांट इनमें से कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये है दोस्तों यहाँ पर तारापुर परमाणु संयंत्र, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा बत्तीसवें क्वेश्चन का। तैंतीसवां क्वेश्चन है, आयोडीन के टीचर टिंचर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल एंटीसेप्टिक के रूप में, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा तैंतीसवें क्वेश्चन। चौंतीसवां क्वेश्चन है, सूफी संत इनमें से कौन से स्थान पर निवास करते थे? दोस्तों सूफी संत इनमें से कौन से स्थान पर निवास करते थे? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा खानकाह, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा थर्टी फोर का। थर्टी फाइव आता है, इनमें से सुपर मून के समय चांद लगभग कितना प्रतिशत बड़ा दिखता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा that is option B fourteen percent, ठीक है, बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, नाट्य शास्त्र भारत के शास्त्रीय नृत्यों का मुख्य स्रोत किसके द्वारा लिखा गया था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी भरत मुनि, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा छत्तीसवें क्वेश्चन का आंसर। सैंतीसवां भारत के प्रतीक चिन्ह की आधार पट्टिका के नीचे अंकित शब्द सत्यमेव जयते से लिया गया है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और राइट आंसर रहेगा मुंडकोपनिषद, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा सैंतीसवें क्वेश्चन का। अड़तीसवां क्वेश्चन है, मोहिनीअट्टम नृत्य मूल रूप से किस राज्य में विकसित हुआ? तो मोहिनीअट्टम दोस्तों जो नृत्य है ये मूल रूप से केरल में विकसित हुआ, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन आता है, कालचक्र समारोह निम्नलिखित में से किस समारोह से जुड़ा है? तो थर्टी नाइन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बौद्ध धर्म, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का, ये आपको याद रखना है। अब एक क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। क्वेश्चन है, डायोप्टर किसकी इकाई है? बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, मैं आशा करता हूं कि हर एक स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा, ठीक है। तो फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर बता दीजिए। और छः हज़ार के क्वेश्चन आंसर्स की PDF मात्र वन से सॉरी वन सेवेंटी फाइव नहीं, अब वन फिफ्टी रुपीज़ में आपको नेक्स्ट फोर डेज मिलने वाली है। और जो भी स्टूडेंट एसएससी जीडी के लिए खासकर मैं बोल रहा हूँ तैयारी कर रहे हैं ना और बार बार मैसेज कर रहे थे, वो इसको परचेज कर लेना वेबसाइट, व्हाट्सअप नंबर या फिर डायरेक्टली नीचे दिए गए लिंक से। तो ये सबसे बेस्ट मौका है भाई PDF ज्वाइन करने का, ज्वाइन कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आगे आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Thank you so much, bye bye everyone, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।